नमस्कार, स्वागत है आप लोग का एक नए वीडियो में। आज के वीडियो में हम शैक्षिक क्षमता परीक्षण यानी सेट के प्रश्नों को देखेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम मैट के प्रश्नों को देखेंगे। सेट में जैसा कि आप जानते हैं कि 90 प्रश्न पूछे जाते हैं, तो 91 से लेकर के 180 तक के प्रश्नों को आज देखेंगे और नेक्स्ट वीडियो में मैट यानी रीजनिंग के प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन पेपर में आपको इस सेम इसी तरह से दिया रहता है, आपको एक साइड इंग्लिश में और एक साइड हिंदी में देखने को मिलेंगे। तो आपको जो भी लैंग्वेज अच्छा समझ में आता है तो उसमें आप देख सकते हैं, दोनों आपके स्क्रीन के सामने है। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा समय का मात्रक नहीं है? सोलर वर्ष, उष्णकटिबंधीय वर्ष, लीप वर्ष, प्रकाश वर्ष। तो यहाँ पर समय का मात्रक पूछा गया है और यहाँ प्रकाश वर्ष क्या है, दूरी का मात्रक है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन 4 हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, लंबी कूद से पहले खिलाड़ी कुछ दूर से भागकर आता है क्योंकि उसे अधिक बल लगाने में मदद मिलती है। दौड़कर आने से खिलाड़ी अपने आप को अधिक गति जड़त्व प्रदान करता है। तो यही इसका ऑप्शन 2 ही सही आंसर है। अगला प्रश्न है, ध्वनि तरंगे किस प्रकार की तरंगे हैं? तो पहला ऑप्शन है प्रत्यास्थ तरंगे, तो यही इसका सही भी है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, पानी के घनत्व का मान है 1000 किलोग्राम प्रति मीटर सेकेंड, 1000 मीटर मिलीग्राम प्रति घन मीटर, 100 मिलीग्राम प्रति घन मीटर, 1000 घन मीटर प्रति किलोग्राम। तो इसमें सभी ऑप्शन गलत है, तो यह क्वेश्चन गलत है, इसका कोई भी ऑप्शन सही नहीं है। इस तरह से कुछ क्वेश्चन गलत भी दिए रहते हैं, 3-4 क्वेश्चन गलत जानबूझकर दे दिया जाता है ताकि विद्यार्थी उसमें समय अपना बर्बाद करें और उसे आसान क्वेश्चन छूट जाए। तो आप लोग को अगर कोई क्वेश्चन पे डाउट रहता है तो उसको छोड़ करके आगे बढ़ जाना है। जरूर नहीं एग्जाम में पास होने के लिए आपको 100 में 100 चाहिए। तो अगला क्वेश्चन देखिए, एक अंतरिक्ष यात्री को अंतरिक्ष में अपना भार लगता है अनंत पृथ्वी पर भार से कम शून्य। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, शून्य। नेक्स्ट प्रश्न है, जब एक छड़ को विद्यालय की घंटी पर मारा जाता है तो हमें ध्वनि सुनाई देती है क्योंकि वायु के कण घंटी से हमारे कानों तक पहुंचते हैं, घंटी से वायु के कणों में कंपन पैदा होती है और वे वह सिग्नल को हमारे कानों तक भेजते हैं।
उसके बाद घंटी से वायु के कणों में कंपन के कारण अनुदैर्ध्य तरंगें पैदा होती है जो हमारे कानों तक पहुंचती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखिए, चंद्रमा की विभिन्न कलाओं से के घटित होने का कारण क्या है? तो क्वेश्चन आपके सामने है, अगर इसको हम पढ़ते हैं तो ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा, तो आप देख सकते हैं और याद कर सकते हैं। तो संतानवे का है, चंद्रमा की विभिन्न कलाओं के घटित होने का कारण हम चंद्रमा का वह हिस्सा देख पाते हैं जो प्रकाश को हमारी ओर परावर्तित करता है। इसका ऑप्शन एक ही सही है। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन सा पदार्थ विद्युत का सबसे अधिक सुचालक है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा चांदी। अगला प्रश्न है, मेज को एक तरफ झुकाने पर उस पर पड़ी गेंद घूमती हुई नीचे लुढ़कती है, किस बल के कारण गेंद घूमती हुई जाती है? तो यह घर्षण बल के कारण होता है। दबाव पानी के क्वथनांक और हिमांक बिंदु पर प्रभाव डालता है। ग्लेशियर के नीचे अत्यधिक दबाव के कारण बर्फ किस तापमान पर पिघलना शुरू हो जाती है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? जीरो डिग्री से कम पर। अगला देखिए, एक स्टेनलेस स्टील के चम्मच को चेहरे के पास रखने पर हम देखते हैं कि चम्मच के अंदर की तरफ उल्टा प्रतिबिंब दिखाई देगा। इसका ऑप्शन टू सही है। इनमें से किसको घर्षण के द्वारा आवेशित नहीं किया जा सकता है? तो ये हो जाएगा तांबे की छड़। निम्न में से कौन सा इलेक्ट्रॉनिक विन्यास एक अधातु का हो सकता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री। अगला क्वेश्चन है, लकड़ी का कोयला जलते समय ज्वाला का निर्माण नहीं करता है क्योंकि लकड़ी का कोयला वाष्पित नहीं होता। ऑप्शन थ्री इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न का मिलान करें। तो अगर इसको मिलाएंगे तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? इसमें मिलाया गया है तो इसका ऑप्शन टू सही है। अगला क्वेश्चन है, एक प्लास्टिक जो ऊष्मा व विद्युत का कुचालक है, विद्युत स्विच व बर्तनों के हैंडल बनाने के काम आता है, यह प्लास्टिक हो सकता है। तो क्या होगा? बेकालाइट।
अगला क्वेश्चन है, A plus S two S O four समीकरण है Z N S O four plus S two, तो ये उपरोक्त रासायनिक अभिक्रिया में ए क्या है? तो ए क्या हो जाएगा? Z N. अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा प्राकृतिक रेशा नहीं है? तो हो जाएगा नायलॉन। अगला प्रश्न है, निम्न अम्लों में से कौन सा अम्ल अम्लों का राजा कहलाता है? तो हो जाएगा सल्फ्यूरिक अम्ल को अम्लों का राजा बोलते हैं। ऊष्मीय मान किसी ईंधन की कितनी मात्रा के पूर्ण दहन से प्राप्त ऊष्मा ऊर्जा की मात्रा को कहते हैं? तो हो जाएगा एक केजी। अगला प्रश्न देखिए, एक धातु के अमलगम में दूसरा तत्व कौन सा होता है? तो हो जाएगा एजी। अगला प्रश्न है, जल गैस निम्न में से कौन सा मिश्रण है? तो ये हो जाएगा सी ओ एंड एस टू। अगला प्रश्न है, वह न्यूनतम ताप जिस पर कोई पदार्थ जलने लगता है वह उसका क्या कहलाता है? तो इसको क्या बोलते हैं? ज्वलन ताप। अगला प्रश्न देखिए, किस मादा जननांग में भ्रूण रोपित होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा गर्भाशय। नेक्स्ट प्रश्न है, वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ने से तापमान में वृद्धि होने का कारण डैश होता है। तो ये हो जाएगा हरित घर प्रभाव। नेक्स्ट प्रश्न है, उस पौरुष हार्मोन का नाम बताएं जो गौण लैंगिक लक्षणों के लिए जिम्मेवार है। तो हो जाएगा टेस्टोस्टेरोन। अगला प्रश्न है, मेंढक में थायराइड द्वारा स्रावित हार्मोन थायरॉक्सिन जो इसके लाखा से वयस्क बनने में सहायक है के लिए निम्न में से कौन सा तत्व आवश्यक है? तो ये हो जाएगा आयोडीन। अगला प्रश्न है, रासायनिक खाद से संबंधित जो तथ्य सही नहीं है उसे चुने। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, रासायनिक खाद नाइट्रोजन और फास्फोरस का भरपूर स्रोत है, परंतु पोटेशियम के लिए हमें जैविक खाद पर निर्भर रहना पड़ता है। अगला प्रश्न देखिए, किण्वन शब्द का उपयोग एक क्रिया के लिए किया जा सकता है जिसके द्वारा तो जाएगा चीनी को अल्कोहल में परिवर्तित किया जाता है।
अगला प्रश्न है, दिए गए विकल्पों में से विशेष क्षेत्रीय प्रजाति चुने जो पंचगढ़ी जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र में पाई जाती है। ये हो जाएगा उड़ने वाली गिलहरी। नेक्स्ट प्रश्न है, पादप कोशिका जंतु कोशिका से भिन्न होती है क्योंकि कोशिका झिल्ली के चारों ओर एक अतिरिक्त परत होती है जो कहलाती है। तो हो जाएगा कोशिका भित्ति। नेक्स्ट प्रश्न है, सर्दियों के समय दिल्ली एनसीआर के वायुमंडल में एक घनी कोहरे की परत नजर आती है, इसे धुआंसा कहते हैं। यह बनी होती है धुएं और कोहरे से। नेक्स्ट प्रश्न है, मनुष्य में एड्रिनल ग्रंथि का मुख्य कार्य है। ये हो जाएगा एक और दो दोनों, ये दोनों काम है इसका। चलिए अगला प्रश्न है, एंड्रक्स एप्पल का सामान्य नाम है। तो ये हो जाएगा ऑप्शन फोर इसका सही है। उच्च आवर्धन क्षमता वाले सूक्ष्मदर्शी से देखने पर केंद्रक में एक छोटी सघन व गहरी रंग की संरचना दिखाई देती है जो एक क्या है, केंद्रिका। चलिए अब मैथ के प्रश्न को देखते हैं। इसका सिर्फ हम आंसर की बताएंगे, इसका स्क्रीनशॉट लेके आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, या इसका आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, उसमें आपको पीडीएफ मिल जाएगा। तो 126 का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, वन बाय थ्री। तो इसको आप सॉल्व कीजिएगा। 127 का देखिए, क्योंकि 190 तक देखना है इसलिए इसको सॉल्व नहीं कर रहे हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम सॉल्व करेंगे लाइव क्लास में, जो शाम के सात बजे प्रतिदिन होता है। यदि पाँच के गुणज तीन क्रमांगत संख्याओं का जोड़ 300 हो तो संख्याएं होगी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। अगला प्रश्न देखिए, एक स्कूल में एक सर्वेक्षण किया गया और छुट्टियों के दौरान विद्यार्थियों के पढ़ाई को दिए जाने वाले घंटों को एक समय ग्राफ चार्ट में दिखाया गया। कितने विद्यार्थियों ने तीन घंटे से भी कम पढ़ाई की? तीन घंटा से कम, तो एक घंटा दो घंटा, तो यहाँ पे ये बीस है और इधर चालीस, तो कितना हो जाएगा साठ। इसका सही आंसर हो जाएगा। एक कक्षा में चौबीस विद्यार्थी हैं जिनमें से ग्यारह लड़कियां हैं। यदि अध्यापक किसी एक विद्यार्थी को चुनता है तो उसके लड़का होने की संभावना होगी। ये प्रायिकता चैप्टर से है, तो इससे भी एक दो क्वेश्चन आता है आपको। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी टू। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, वह कौन सी सबसे छोटी संख्या है जिससे अगर इसको भाग करने पर भाज्य फल पूर्ण वर्ग प्राप्त हो, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक। इसको आप लोग सॉल्व कीजिएगा, देखिए आप कितना सॉल्व कर पाते हैं। अगर कोई सवाल सॉल्व नहीं होता तो कमेंट में बताइएगा, उसको नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। 131 का देखिए, इनमें कौन सी संख्या का मान इतना होगा। तो देखिए ये क्या है, घनमूल का चिन्ह है। अगर इस तरह से चिन्ह हो तो ये किसका चिन्ह है, घनमूल का। तो सात सौ उनतीस का अगर हमको घनमूल निकालना है तो जो कि कितना होता है, नौ होता है, और इसमें माइनस लगा है तो माइनस नौ आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, प्रदीप ने दो साइकिल रुपया दो सौ रुपया प्रत्येक साइकिल बेची। एक साइकिल पर उसको छः प्रतिशत लाभ हुआ और दूसरी पर छः प्रतिशत हानि, उसका कुल हानि लाभ प्रतिशत होगा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन थ्री। इसको सॉल्व कीजिएगा आप लोग। एक सौ तैंतीस का है, हर्ष ने दिव्या से रुपया यानी आठ हज़ार छः सौ चालीस रुपया उधार लिए, जिसकी दर चौदह प्रतिशत साधारण ब्याज सालाना थी। उसने पैसा तीन साल दस महीने के बाद वापस कर दिया, उसने कितना पैसा वापस किया। तो ये आपको सॉल्व करना है। इसका सही आंसर हम बता देते हैं, ऑप्शन एक इसका सही है। एक सौ चौंतीस का है, एक हज़ार रुपये का दो प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से तीन वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा, जबकि वार्षिक जबकि ब्याज वार्षिक संयोजित होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। एक सौ पैंतीस का देखिए, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट प्रश्न है, इसको हल करना है तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक। इसको हल कीजिएगा आप लोग। बीस प्रश्न आपको मैथ से देखने को मिलते हैं। उस घन का आयतन ज्ञात करो जिसका पृष्ठीय क्षेत्रफल चार सौ छियासी सेंटीमीटर स्क्वायर है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, एम का मान ज्ञात करें और इसको अगर सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर निकलेगा। तो आप लोग इसको सॉल्व कीजिए एक बार, देखिए बनता है कि नहीं। नहीं अगर हो तो कमेंट कीजिएगा, तो इसको हम सॉल्व करेंगे लाइव क्लास में। अगला प्रश्न है, यदि 24 बच्चों में एक डिब्बा मिठाई इस तरह बांटी जाए कि हर एक को पाँच मिठाई मिले, यदि बच्चों की संख्या चार कम कर दी जाए तो हर एक को कितनी मिठाई मिलेगी। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन टू। हल करना इसको भी, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। एक बार आप प्रयास करके देखें। दी गई आकृति में x का मान ज्ञात करो, तो हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट, एक नियमित बहुभुज की कितनी भुजाएं होंगी अगर हर एक अंतःकोण का माप 165 डिग्री हो? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 24। नीचे दिए गया, नीचे दिया गया ग्राफ एक कंपनी की बिक्री का आंकड़ा दिखाता है। तो 2002 और 2006 में बिक्री का अंतर बतावें। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1। अगला प्रश्न है, एक बहुतल के न्यूनतम पृष्ठ होंगे, हो जाएगा ऑप्शन 2। यदि चमेली के पास कुल पैसे के 75% को खर्च करने के बाद रुपया 600 बचे तो शुरुआत में उसके पास कितनी राशि थी? तो हो जाएगा 2400। चलिए मैथ का प्रश्न अब समाप्त हुआ। अब सोशल साइंस के प्रश्नों को देखते हैं। भारत के राष्ट्रीय अभिलेखागार में क्या रखा जाता है? तो इसमें क्या रखते हैं? ऐतिहासिक रिकॉर्ड। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस शासक को मैसूर के शेर के रूप में जाना जाता है? तो हो जाएगा टीपू सुल्तान। नेक्स्ट प्रश्न है, औद्योगिकरण के कारण 18वीं सदी के ब्रिटेन में किस फसल की मांग बढ़ गई? तो हो जाएगा नील। ब्रिटिश सरकार ने छपे हुए सूती कपड़े के प्रयोग पर पाबंदी संबंधी नियम कब पारित किया? हो जाएगा 1720 ईस्वी में। अगला है, प्राच्यवाद के कटु आलोचक कौन था? तो हो जाएगा जेम्स मिल। गुलामगिरी पुस्तक के लेखक हैं, तो इसका हो जाएगा ज्योतिबा राव फुले। नेक्स्ट देखिए, अधिकांश आदिवासी किस प्रकार की खेती करते थे? तो ये हो जाएगा झूम। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान सन अठारह सौ सत्तावन के महान विद्रोह का केंद्र नहीं था? हो जाएगा लाहौर। दिल्ली ब्रिटिश भारत की राजधानी कब बनी? ये हो जाएगा 1911 ईस्वी में। खर्रा चित्रकारों का संबंध किससे था? हो जाएगा कालीघाट। भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? तो यह हुआ था अगस्त 1942 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, हरियाणा राज्य अस्तित्व में कब आया? तो हो जाएगा 1966 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, हरियाणा की सीमा किस राज्य से नहीं लगती है? तो ये हो जाएगा मध्य प्रदेश। ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा, ऑप्शन डी। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, एक सौ उनसठ का प्रश्न नहीं दिया गया है, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन एक। चलिए अगला है, हरा हीरा पाया जाता है, ये हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया में। अल्फा अल्फा क्या होता है? ये होता है घास। अगला प्रश्न है, जहाँ नदी महासागर अथवा सागर में मिलती है उस स्थान को क्या कहा जाता है? उसको मुहाना बोलते हैं। एक सौ तिरसठ का, टोंगा द्वीप समूह कौन से महासागर में स्थित है? तो यह प्रशांत महासागर में। अगला प्रश्न है, कौन सा राज्य सिंधु नदी तंत्र एवं गंगा नदी तंत्र के मध्य जल विभाजक के रूप में कार्य करता है? हो जाएगा हरियाणा। पूर्वी तमिलनाडु में वर्षा किन पवनों द्वारा होती है? हो जाएगा ऑप्शन थ्री। अगला प्रश्न है, चलिए प्रश्न हो चुका है तो आगे बढ़ते हैं। अभी हम लोग एक सौ तिरसठ पे हैं, तो हम बीच में कुछ प्रश्न बता चुके हैं। चलिए इसके बाद एक सौ इकहत्तर का देख लेते हैं। भारत के किस शहर में सन उन्नीस सौ चौरासी में भयंकर गैस त्रासदी हुई थी? तो हो जाएगा भोपाल में। गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को कितने समय के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना पड़ता है? तो हो जाएगा चौबीस घंटे। अमेरिका द्वारा नागरिक अधिकार कानून कब पारित किया गया? तो हो जाएगा उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में। संविधान का कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता अस्पृश्यता और छुआछूत का उन्मूलन करता है? हो जाएगा अनुच्छेद सत्रह। वर्तमान में राज्यसभा के सभापति कौन है? तो इसमें सभी ऑप्शन गलत है। अगला प्रश्न है, भारत में पाँच सौ रुपये का नोट किस स्तर की सरकार जारी करती है? तो हो जाएगा केंद्रीय सरकार। अगला, भारत के किस राज्य किस राज्य में आदिवासी समुदाय नहीं है? तो हो जाएगा हरियाणा। कौन सी संस्था शहरों और गांवों में शौचालय सुविधा प्रबंध करती है? हो जाएगा सुलभ। सर्वोच्च न्यायालय ने सिर पर मैला उठाने पर कब प्रतिबंध लगाया? हो जाएगा दो हज़ार पाँच ईस्वी में। और लास्ट प्रश्न है, भारतीय संविधान के जनक कहे जाते हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तो नेक्स्ट वीडियो में हम मैथ के प्रश्नों को लेकर आएंगे, तो चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और कमेंट करके अपना कोई भी सवाल हो तो हमसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद। जय।